नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक सेक्टर के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में कि इस सेक्टर के अंदर जो स्टॉक हैं उनके अंदर आपको क्या करना चाहिए। तो हम जिस सेक्टर के बारे में बात कर रहे हैं वो है टू व्हीलर का सेक्टर। तो इस समय मेरे हिसाब से अब धीरे धीरे टू व्हीलर सेक्टर के लिए धीरे धीरे दिक्कत आती जाएगी भविष्य में। तो हम इस वीडियो में इस टू व्हीलर सेक्टर के बारे में और इससे संबंधित जो स्टॉक है उन्हों के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे एक रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा रहा होगा, आप उस पर क्लिक कर दीजिए और साथ में एक बेल आइकन भी आएगी, उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे और आप अपने मेहनत की कमाई को इस शेयर बाजार में डूबना ना दे, एक अच्छे शेयरों में निवेश करें। जो शेयर खराब हो चुके हैं उन्होंने आप बिल्कुल निवेश ना करें। ये दोस्तों हमारे बहुत सारे वीडियो हैं, ये आप इन्हों को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों हम बात करते हैं टू व्हीलर सेक्टर की। तो सरकार ने घोषणा कर दी है कि 2025 के बाद सिर्फ देश में इलेक्ट्रिक टू व्हीलर ही बिकेंगे। ठीक है, तो ये न्यूज शायद जो टू व्हीलर कंपनियां हैं, Bajaj auto, TVS motor, Hero MotoCorp और आयसर मोटर, शायद चारों के लिए बहुत बुरी खबर है। और अगर आपने इन स्टॉकों में निवेश कर रखा है तो ये वीडियो आप अंत तक देखिए कि इस खबर का और साथ में जो auto sector की जो हालत है उसमें क्या फर्क पड़ेगा, ये वीडियो आप अंत तक देखिए, आपके बहुत काम का वीडियो है। तो जो सरकार ने घोषणा करी है कि 2025 के बाद सिर्फ देश में वो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर ही बिकेंगे, तो इससे क्या फर्क पड़ेगा कंपनियों में वो देखते हैं। तो इससे पहले एक सरकार ने खबर निकाली थी, एक न्यूज है वो थी, पॉलिसी थी सरकार की कि सिर्फ बी एस सिक्स से संबंधित जो भी इंजन है सिर्फ वही गाड़ियों में होने चाहिए। तो जितने भी ऑटो कंपनियां थी इन्होंने क्या किया कि अपने जो प्लांट थे उन्होंने बदलाव किया और लगभग सभी ने, चारों ने सत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश कर दिया है बी एस छह के लिए। ठीक है, अभी उन्होंने बी एस छह के लिए सत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश कर दिया। अब सरकार ने बोल दिया कि 2025 के बाद सिर्फ टू व्हीलर है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल बिकेंगे। तो कोई भी कंपनी अगर अपने प्लांट में अगला यहाँ पर निवेश कर रही है भविष्य को देखते हुए बी एस छह इंजन के लिए, तो चार पांच साल के लिए तो निवेश कर नहीं रही है। सत्तर हजार करोड़ रुपए चार कंपनियों ने दाव में लगाए हैं, तो तीन चार साल के लिए तो कर नहीं रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए कर रहे हैं। सरकार ने बोल दिया कि 2025 के बाद सिर्फ इलेक्ट्रिक टू व्हीलर बिकेंगे, तो एक तरह का जो सत्तर हजार करोड़ रुपए हो गया ये तो इन कंपनियों का बेकार चला गया। अब पहले ये सत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश कर दिया बी एस सिक्स के लिए, अब इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए अलग से निवेश करो। तो अब जो auto sector है इन्हों के पास नकदी की कमी पक्का आना है, पैसे की कम, पैसे जब होंगे ही नहीं तो कहां से निवेश करेगी कंपनियां। ठीक है, तो भविष्य में पैसे की बहुत कमी आने वाली है इन कंपनियों के, क्योंकि सत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश ये ऑलरेडी बी एस सिक्स के लिए कर चुके हैं। ठीक है, ये कंपनियां विरोध भी कर रही है इस चीज का कि हम सत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश कर चुके हैं, तो ये क्यों हो, ये अब इलेक्ट्रिक टू व्हीलर का क्या लफड़ा है। ठीक है, तो जितने भी auto sector है उसके हिसाब से बहुत बेकार न्यूज़ है और कंपनियाँ की जो पैसों की दिक्कत है वो भविष्य में आने वाली है। तो हम एक एक करके पूरे स्टॉकों को देखते हैं कि टू व्हीलर के जितने भी स्टॉक हैं उन्हों की क्या कंडीशन है, उन्हों में आपको निवेश करना चाहिए नहीं करना चाहिए। हम एक एक स्टॉक को उठा के देखेंगे, सबों के बारे में बताएँगे ताकि आप अपने जो पैसों को बचा सको और इन शेयरों में निवेश करने से बच जाइए। तो हम देखते हैं हीरो मोटोकॉर्प को देख लेते हैं पहले। तो दोस्तों ये हीरो मोटोकॉर्प का चार्ट है, इसमें आप सीधा सीधा देख सकते हैं कि ये चार हजार रुपये हाई बनाने के बाद एक डाउन ट्रेंड में चल रहा है। एक डाउन ट्रेंड का एक चैनल है, ये इसकी अपर लाइन है, ये लोअर लाइन है, तो इसी लाइन के अंदर ये डाउन ट्रेंड में चल रहा है। सीधा हिसाब है, यहाँ से एक अप ट्रेंड था इसका हीरो मोटोकॉर्प का, वो खत्म, डाउन ट्रेंड में चल रहा है। और अब इसका जो एक मजबूत सपोर्ट नजर आ रहा है हीरो मोटोकॉर्प का, वो ये वाला हिस्सा है, ये है साढ़े बाईस सौ रुपये के आसपास का। तो इस हिसाब से हीरो मोटोकॉर्प साढ़े बाईस सौ रुपये पक्का आएगा। और जो इसकी सेक्टर की प्रॉब्लम है वो अलग से है, गाड़ियों की बिक्री हो नहीं रही है, इतना ग्रोथ अब बिल्कुल नहीं दिखा रही कंपनियाँ। और एक डाउन ट्रेंड का जो चैनल है, इस चैनल में ये कंटिन्यू चल रहा है, तो इस स्टॉक से आपको दूर रहना चाहिए हीरो मोटोकॉर्प से, ठीक है। तो प्रॉब्लम आने वाली है। और अगर बाईस सौ रुपये के आसपास साढ़े बाईस सौ तक आ जाता है तो यहाँ आप एक बार निवेश के लिए सोच सकते हैं, लेकिन साढ़े बाईस सौ तक तो आप बिल्कुल निवेश ना करें। ये जो डाउन ट्रेंड का जो चैनल चल रहा है, इसकी जो रुकावट है वो यहीं आके खत्म होगी। अब स्टॉक यहाँ से ऐसे जाएगा फिर नीचे आएगा, ठीक है दोस्तों, तो इसी जगह आके ये सपोर्ट लेगा। तो हीरो मोटोकॉर्प में आपको साढ़े बाईस सौ तेईस सौ रुपये तक पक्का, तेईस सौ रुपये तक का वेट करना चाहिए और कोई भी रिवर्सल तक का इंतजार करना चाहिए। उससे पहले आप हीरो मोटोकॉर्प में निवेश बिल्कुल ना ना करें। तो दोस्तों अब है टीवीएस मोटर। तो टीवीएस मोटर आप देखिए क्या शानदार बढ़त दिखाई थी टीवीएस मोटर ने, और आठ सौ रुपये का हाई लगाया था। ये आठ सौ रुपये में इसने एक शूटिंग स्टार बनाया था, ठीक है। तो इसमें भी आप देखिए जो हीरो मोटोकॉर्प में डाउन ट्रेंड की चैनल चला, चला रहा था, वो कि वो वैसा ही वैसा चैनल टीवीएस मोटर में भी चला रहा है। ये इसकी अपर लाइन है, ठीक है दोस्तों, और ये इसकी चैनल की डाउन लाइन है। तो ये चैनल इसी के बीच में ये हीरो मोटोकॉर्प चला आ रहा है। एक और लाइन बना देते हैं इसमें, ठीक है। तो ये देख सकते हैं। और इस समय अगर इसको देखें तो एक रेक्टेंगल बना रहा है फिलहाल। तो ये पाँच सौ बीस पाँच सौ तीस रुपये और इसका लोअर ये पाँच चार सौ पचास रुपये, इसी के दायरे में इस पाँच छः महीने से अभी तो ये इसी में घूम रहा है। लेकिन लॉन्ग टर्म में देखो तो ये भी एक डाउन ट्रेंड का एक चैनल चल रहा है, इसी चैनल के अंदर घूम रहा है, ठीक है। तो इसको भी आपको avoid करना चाहिए, ठीक है। कि जो हीरो मोटोकॉर्प के अंदर था डाउन ट्रेंड में चल रहा है, टीवीएस मोटर भी डाउन ट्रेंड में चल रहा है। ठीक है दोस्तों, अब अगला स्टॉक देखते हैं हम। जो अगला है वो है बजाज ऑटो। हमें, मुझे, मैं अपनी बता रहा हूँ, मुझे two wheeler auto sector auto sector में जो सबसे अच्छा स्टॉक लगता है चार्ट के हिसाब से और सबके हिसाब से, वो सबसे अच्छा है बजाज ऑटो। और जो इलेक्ट्रिक ई व्हीकल है आएगी 2025 के बाद, उसका सबसे कम असर इस पे होगा बजाज ऑटो पे, क्योंकि इसका अधिकतर बिजनेस, इसकी जो आय है वो एक्सपोर्ट से बहुत ज्यादा आय आती है इसकी, तो सबसे कम असर इस चीज का बजाज ऑटो पे होगा। और आप देख सकते हैं इसका एक अपर ट्रेंड की जो एक चैनल था, इस चैनल को चैनल को चलने के बाद ये इसने एक डाउन ट्रेंड का चैनल बनाया था। इस डाउन ट्रेंड के चैनल के बाद इसने एक हल्का सा अपर चैनल है, इसको फिर से शुरुआत कर दी है। तो ये इतना डाउन ट्रेंड में नहीं है, इसके चार्ट इतना बेकार नहीं बिगड़ा है। सबों के आप हीरो मोटोकॉर्प का चार्ट बेकार है, टीवीएस मोटर का चार्ट बेकार है, दोनों डाउन ट्रेंड में चल रहे हैं। लेकिन जो बजाज ऑटो है इसका चार्ट अभी बेकार नहीं हुआ है। तो auto sector में सबसे अच्छा स्टॉक बजाज ऑटो है। अगर आपको निवेश करना है तो आप बजाज ऑटो में निवेश करने की सोच सकते हैं। अगर ये आपको बाईस सौ साढ़े बाईस सौ रुपये का तो एक सपोर्ट है, यहाँ तक तो आ नहीं सकता, लेकिन अगर इस रेंज में मिल जाए आपको पच्चीस सौ छब्बीस सौ के आसपास का अगर बजाज ऑटो मिल जाता है तो आप बजाज ऑटो में निवेश कर सकते हैं। जो इलेक्ट्रिक ई व्हीकल का ई व्हीकल है उसका सबसे कम असर बजाज ऑटो पे होगा, क्योंकि इसकी आय एक्सपोर्ट से बहुत ज्यादा आती है। ठीक है, तो आप इसके बारे में सोच सकते हैं। ठीक है, अब अब अगला हम देखते हैं आयसर मोटर को देख लेते हैं हम। तो चौथा स्टॉक है हमारा आयसर मोटर। तो दोस्तों आयसर मोटर में भी आप देख सकते हैं कि ये शानदार अपर चैनल एक अप ट्रेंड था इसका। अप ट्रेंड के बाद इसमें भी एक डाउन ट्रेंड चल रहा है। ठीक है, इसमें डाउन ट्रेंड चलने के बाद एक यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको एक डिसेंडिंग ट्रायंगल वो है, डिसेंडिंग ट्रायंगल है, आप देख सकते हैं ये एक डिसेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है और इसका ये ब्रेकआउट के नजदीक आ चुका है। तो स्टॉक यहाँ से आयसर मोटर भी गिरने वाला है और ये डिसेंडिंग ट्रायंगल टीवीएस मोटर में भी चल रहा है, उसको बताऊंगा, टीवीएस मोटर में भी है। तो आप चार्ट में सीधा सीधा देख सकते हैं कि आयसर मोटर के भी वही हाल है। तो चार्ट देख के आपको हीरो मोटोकॉर्प, टीवीएस मोटर और आयसर मोटर तीनों की तीनों डेफिनेट एक डाउन ट्रेंड में चल रहा है। इन तीनों में तो आपको बिल्कुल निवेश नहीं करना चाहिए। ठीक है, और सबसे अच्छा स्टॉक लग रहा है वो आयसर मोटर है। तो उसमें आयसर मोटर में एक डिसेंडिंग ट्रायंगल बन रहा था, तो इसमें देख सकते हो इसमें भी एक ये डिसेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है धीरे। यहाँ पे इसकी सपोर्ट लाइन है और ये धीरे धीरे हर उछाल पे बिकवाली होती जा रही है। ठीक है, और ये बिकवाली होती होती यहाँ पे आएगी और उसके बाद इसमें एक अच्छी खासी गिरावट आएगी दोस्तों। तो असेंडिंग ट्रायंगल देखिए, ये इसकी एक सपोर्ट लाइन बन रही है और हर जो उछाल आ रहा है उसमें हर उछाल में ये बिकवाली आ रही है। और इसका हम देखें ठीक है, ये धीरे धीरे एक रेंज है, उसमें पैक होता जा रहा है। अब यहाँ से देखो जो डिसेंडिंग ट्रायंगल है वो एक बियरिश पैटर्न होता है, तो इसमें ये बन रहा है और ऐसा ही ये आयशर मोटर के अंदर बन रहा है। ये जो डिसेंडिंग ट्रायंगल टीवीएस मोटर बन रहा है वो की वो आयशर मोटर बन रहा है, दोनों बियरिश पैटर्न है डिसेंडिंग, यहाँ पे भी ये गिरने के संकेत दे रहा है। तो अब हम बात करते हैं इंडस्ट्रीज की हालत देखें, जो auto sector की हालत हम देख चुके हैं कि धीरे धीरे दिक्कत आने वाली है, प्रॉब्लम आने वाली है। तो आपको हीरो मोटोकॉर्प, टीवीएस मोटर और आयशर मोटर, इन तीनों में मेरे हिसाब से तो आपको बिल्कुल निवेश नहीं करना चाहिए। आपके पैसे धीरे धीरे इनमें कम होते जाएंगे, अभी रिटर्न देने का इन्हों कोई सवाल नहीं है, प्रॉब्लम आती जा रही है और नई प्रॉब्लम आती रहेगी। अगर निवेश ही करने हैं तो बजाज ऑटो में कर सकते हैं, इसके अलावा आप किसी में भी निवेश नहीं करें। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये auto sector के बारे में ये बात आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपके कोई काम किया तो बहुत अच्छी बात है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर दीजिए। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ऐसे ही आपकी और जानकारी भरी वीडियो देखने के लिए, और कम से कम अपनी मेहनत के पैसों को एक बेकार शेयर में निवेश करने से आप बच सकते हैं ऐसे शेयरों को। मैंने जितने वीडियो बना रखे हैं आप सब वीडियो देख सकते हैं कि सबों में जितने भी अधिकतर वीडियो बना रखे हैं आपको स्टॉक खरीदने से दूरी किया है। किसी को मैं नहीं बोला मल्टीबैगर बनेगा वो बनेगा, बहुत कम बताएं, अधिकतर आपको खरीदने से दूरी रखा है। जितने भी शेयर बताएं वो अधिकतर वीडियो बनाने के बाद सब नीचे आए, किसी ने भी बढ़त नहीं हुई है। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपको, और ऐसे ही हमारे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।